नमश्कार, स्वागत है आपका प्रोफेशनल एश्टाउलोजी पर मैं यश्रास्तिवारी आज आप सभी के समों को पस्तित हुआ हूँ एप्रिल दोहजार चौबिस के मासिक राशीफल को लेकर इस राशीफल के कारिक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं आपके स्वास्त के विशे में, आपके शिक्षा, आपके प्रेम, आपके मैरेड लाइफ, आपके करियर के विशे में और साथी साथ जिन ग्रहों का गोचर परिवर्तन इस मन्त होने जा रहा है उन ग्रहों का गोचर आपको क्या लाब और क्या हानी देने जा रहा है इस विशे में भी चर्चा इस राशिफल के कारिक्रम में आज होगी साथी साथ क्या उपाय आपको करने चाहिए वो भी इस वीडियो के अंत में बताये गए हैं जिससे आप अपने इस माह को और स्टेश्ट बना सकें और जो परेशानिया हैं उनको कम कर सकें अताहा इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा ताकि आप भली भाती ग्रह के गोचर को और उपायों को अच्छे से समच सकें सबसे पहले मैं आपको पता देता हूँ कि इस मन्त में किन ग्रहों का गोचर परिवर्तित होने जा रहा है तो सूरी का गोचर मेश राशी में होगा 13 एप्रिल 2024 के बाद से यानी सूरी मीन राशी को छोड़ करके मेश राशी में प्रवेश करेंगे 13 एप्रिल 2024 के दिन साथी साथ मंगल मीन राशी में प्रवेश करेंगे कुम्भ राशी को छोड़ करके 23 एप्रिल 2024 के दिन बुद्ग्रह 9 एप्रिल 2024 को मीन राशी में ही वक्री होने जा रहे हैं साथी साथ शुक्र मीन राशी में प्रवेश करेंगे 31 मार्च 2024 को और मेश में प्रवेश करेंगे 25 एप्रिल 2024 के दिन जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं ये जो राशी फल का कारिक्रम है ये मैं आपको आपकी चंद्र राशी के आधार पर बता रहा हूँ यदि आप इस कारिक्रम को देखते हैं और इस कारिक्रम से आपका कुछ भी लाब होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए आईए अब हम चर्चा प्रारंब करते हैं राश्यों के क्रम में 11 वी राश्य अर्थात कुम्भ राश्य के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है एप्रिल 2024 का ये मन्थ कुम्भ राशी के जातकों को इस मन्त में especially 24th of April तक अपने स्वास्त का ध्यान रखने के आवशकता है क्योंकि राशी पर ही शनी और मंगल की यूती बनी हुई है सरदर्द की शिकायत हो सकती है स्वास्त से सम्मंदित नाना प्रकार की परिशानिया आपको देखने में मिल सकती है साथी साथ बेचैनी मानसिक अशान्ती भी आपको देखने में मिलेगी आप चाहेंगे कि आपके हर कारे बहुत चल्दी गती से हो जाएं या आपके मन में इक्षा उत्पन होगी आप थोड़ा सा impatient हो सकते हैं पेशेंसी धहरे की कमी आपके मन में उत्पन होगी और शनी के लगन में होने के जलते कोई भी कार है आपका वक्त पर पूरा नहीं हो पायागा जिस वज़े से आपका मन काफी हदे तक अशान्त रह सकता है और मानसिक अशान्ती की वज़े से सरदर्द stress की शिकायत आपको देखने में मिल सकती है कुछ हट तक anxiety भी होती हुई दिखाई दे रही है शिक्षा के point of view से यदि देखा जाए तो पंचम भाव का स्वामी बुध द्वितिय भाव में वक्री होकर के गोचर करने वाला है आपके लिए एप्रिल के मन्थ में अब जैसे ही पंचम पती द्वितिय भाव में जाकर के गोचर करेंगे तो कहीं न कहीं शिक्षा के द्रिष्टी कोण से ये समय आपके लिए अच्छा होगा परन्तु वो राहु के साथ में हैं जिसके चलते कहीं न कहीं कन्फ्यूजन की स्थिती जरूर आपको देखने में मिल सकती है मानसिक अशान्ती तो अल्रेडी है कन्सेंट्रेशन में कमी शिक्षा में कुछ हद तक कन्फ्यूजन हो सकता है लेकिन गुरू का जो संबंध है वो त्रितिय भाव में ही बना हुआ है जिसके चलते पढ़ाई को लेकर के और उनकी द्रिष्टी नवंभाव पर है पढ़ाई को लेकर के शुरूरात में जरूर कंसेंट्रेशन से संबंधित परिशानिया होंगी लेकिन जैसे ही समय आगे बढ़ेगा यह प्रॉबलम आपकी काफी हदे तक सॉल्व होती हुई आपको देखने में मिल जाएगी प्रेम संबंध के पॉइंट अव व्यू से देखा जाए तो शुक्र और राहु की यूती जन्मकुडली के द्वितिय भाव में बनी हुई है और मंगल आपके लगन में यदि आप अपने क्रोध पर नियंतरन रख लेते हैं तो लव लाइफ के पॉइंट अव व्यू से कुम्भर आशी के जातकों के लिए ये मन्त अच्छा ही जाता हुआ दिखाई दे रहा है मुझे कोई लोगों के बीच में लड़ाई जगड़ा कला की इस्ति क्रियेट हो और आप तो नों के बीच में दूरी या रिष्टे में दरार आने की पॉसिब्लिटीज बन सकते हैं तो अपने क्रोध पर यदि अपनी अंतरन रखते हैं तॉल मोल करके अगर बोलते हैं तो अब लाइफ में कोई बहुत ज़दा दिक्कत आती हैं मुझे दिखाई नहीं दे रही है सब्तम्भाव का स्वामी यादि हम मैरिड लाइफ की पॉइंट अग्यों से बात करते हैं तो सब्तम्भाव का स्वामी वितिय भाव में राहू के साथ में और ये राशी परिवर्तन करके 13 अप्रिल को तीसरे घर में आ जाएंगे तो 13 अप्रिल तक मैरिड लाइफ में थोड़ी सी परिशानिया है हो सकता है कि एगू की वजह से या आपके लाइफ पार्टनर के स्वास्त की वजह से आपको थोड़ा परिशान होना पड़े लेकिन 13 अप्रिल के बाद में मैरिड लाइफ में कोई बहुत ज़़ा परिशानिया नहीं है लेकिन मंगल और शनी की उती सक्तमभाव पर पढ़ रही है जिसके चलते आपके क्रोध की ही वजह से आपके और आपके लाइफ पार्टनर के वीज में लड़ाई जगड़ाई की स्थेती क्रियेट हो सकती है तो ये एक बात है बाकी करियर के दृष्टी कोण से यदि हम देखते हैं तो दशमपती बने हुए मंगल राशी पर ही गोचर कर रहे हैं आपकी तो करियर के दृष्टी कोण से ये अच्छा है धनागवन के पॉइंट अव्यू से भी इस समय आपके लिए काफी अच्छा जाता हुआ दिखाई दे रहा है वितिय भाव में सूरी राहु की उती रहेगी 13 अफ एप्रिल तक ये हो सकता है कि कुटुम्भी जनों के बीच में कुछ विवाद को उत्पन गरे तो आपको वाद विवाद से दूर रहने के आवश्कता है यदि आप बहुत ज़्यादा वाद विवाद में रहते हैं तो कही न कहीं दिक्कत होगी और कुटुम्भी जनों से धोखा मिलने की संभावनाएं भी बनती है मेंली यदि आपने क्रोध पर नियंटन रख लिया तो ये मन्त आपके लिए अच्छा है लेकिन आप ही क्रोध आप ही की वाणी की कड़वाट की वज़े से आपके काम समय पर बिगड़ने वाले है धन, करियर और व्यापारी तीनों ही चीज़ें आपके लिए अच्छी हैं व्यापार पती तृतिये में गोचर करने लग जाएंगे 13 अप्रिल के बाद से वो समय आपके लिए और भी जादा बहतर हो जाएगा हनुमाँ चली सका नित्ये तीन बार पाठ करिए ये तीन उपाय तो आपको मतलब इस मन्थ में क्या इस साल में आपको करने हैं तो इन उपायों को तब करते ही रहेंगे तो आप काफी हदे तक सुरक्षित रहेंगे बाकी सूर्य और राहु की होती है तो सूरी की अराधना करना सूर्य भगवान को जल अरपित करना नित्य सूर्य आश्टकम का पाठ करना भी आपके लिए काफी मैं बैनिफीशल देखता हूँ बाकी गड़ेश जी के मंदिर में जाकर के बुद्वार के दिन धर्शन करिए गड़ेश जी पर दूरवार अरपित करना भी आपके लिए काफी हद तक अच्छा दिखाई पड़ता है तो प्रिये दर्शकों ये था कुम्ब राश्य के जातकों के लिए एक्टरिल 2024 का राश्रीफल आशा करता हूँ कि कुम्ब राश्य के जातक मेरे द्वारा बताये गए इस राश्रीफल के कारिक्रम से संतुष्ट होंगे यदि आप इस कारिक्रम को देखते हैं और इस कारिक्रम से आपका कुछ भी लाब होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए साथे साथे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अप्रोड किया जाता है उसका नूटिकिशन आपको मिलता रहे यदि इस कारिक्रम से आपका कुछ भी लाब हुआ है तो आप इस वीडियो को जादा से जादा लोगों के साथ में शेयर करिए ताकि और भी लोगों का लाब हो और उसका माध्यम आप बने आज कि इस राश्यकल के कारिक्रम में बस इतना ही रखते हैं नमस्कार